नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कंगना रनावत एक बार फिर से बहुत बुरा फंस गई हैं। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी पर तंज कसा है। इसके साथ साथ मौसम की अपडेट है, साथ ही सोने चांदी के प्राइस और ऐसी ही तमाम बड़ी खबरें हैं जिसमें Sushant Singh Rajput को लेकर सबसे बड़ी खबर आ रही है। तो आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही हमारी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। राहुल गांधी का पीएम मोदी पर तंज, कहा देश को पीएम आवास नहीं बल्कि सांस चाहिए। दोस्तों, कोरोना संकट को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के हमले केंद्र की मोदी सरकार पर लगातार तेज होते जा रहे हैं। राहुल गांधी ने कोरोना संकट से निपटने के लिए केंद्र की मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने जहां गांव में तेजी से फैल रहे कोरोना पर चिंता जताई है, वहीं सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर भी सवाल दागे हैं। तो साफ है कि राहुल गांधी कहीं ना कहीं देश के प्रधानमंत्री मोदी पर पूरी तरह से तंज कस रहे हैं। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो मुख्यमंत्री योगी बोले, कोरोना की दूसरी लहर के खिलाफ लड़ाई में मिल रहे हैं बेहतर परिणाम। दोस्तों, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को कहा है कि कोरोना की दूसरी लहर के खिलाफ जारी लड़ाई में हमारे प्रयासों के बेहतर परिणाम मिल रहे हैं। प्रदेश व केंद्र सरकार की तरफ से हर स्तर पर संसाधन बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। वाराणसी में 750 बेड का अस्पताल डीआरडीओ की मदद से बनाया जा रहा है। तो साफ है कि उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस से जो लड़ाई है वो युद्ध स्तर पर हो रही है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो देश के तेरह राज्यों में एक लाख से ज़्यादा एक्टिव केस महाराष्ट्र में आए हैं सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के सक्रिय मामले। दोस्तों, भारत में कोरोना संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा है। रविवार को भी चार लाख से ज़्यादा केस सामने आए हैं। पिछले 24 घंटे में चार लाख तीन हज़ार सात सौ अड़तीस नए मामले सामने आए हैं, जबकि चार हज़ार बानवे लोगों ने कोरोना वायरस से दम तोड़ दिया है। तो साफ है कि देश में जो कोरोना वायरस की स्थिति है वो लगातार और भी भयावह होती जा रही है। और आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार बहुत ही जल्द लॉकडाउन भी लगा सकती है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो वर्चुअल मीटिंग में अपने लोगों से बोले लालू, कहा क्षेत्र से निकलकर लोगों की मदद करें। दोस्तों, जेल से आने के बाद लालू प्रसाद यादव ने रविवार को वर्चुअल मीटिंग करके राजनीति में फिर से एंट्री मारी है। हालांकि वो वर्चुअल मीटिंग में ज़्यादा देर तक नहीं बोल सके। उन्होंने कहा कि अभी वैसी स्थिति नहीं है कि वो सबके सामने आकर के मिल सकें। ऐसे में उन्होंने आरजेडी के विधायक, विधान पार्षद आदि से कहा है कि आप लोग क्षेत्र में निकलें और लोगों की जो भी मदद हो सके वो जरूर करें। चलिए चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ। तो देश में अब तक लगभग 17 करोड़ कोरोना की वैक्सीन की डोज दी जा चुकी है। जी हां, आपको बता दें कि लगातार हमारे देश के लिए सबसे अच्छी खबर यह है कि देश के लोग कोरोना वैक्सीन पर विश्वास भी जता रहे हैं और लगातार लोग बढ़ चढ़ करके कोरोना वायरस की वैक्सीन भी लगवा रहे हैं। आपको बता दें कि भारत में अब तक सोलह करोड़ चौरानवे लाख से ज़्यादा लोगों ने कोरोना वायरस की वैक्सीन की डोज ले लिया है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि लगातार देश के युवा भी कोरोना वायरस की वैक्सीन को लेकर काफ़ी उत्साहित नजर आ रहे हैं और हर कोई अपना नंबर आने पर कोरोना वायरस की वैक्सीन भी ले रहा है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो सीडीसी की रिपोर्ट में सामने आया सच, कोरोना से बचाव के लिए छह फीट की दूरी भी काफ़ी नहीं है। दोस्तों, जहां हम सभी कह रहे थे कि दो फीट की दूरी पूरी तरह से जरूरी है कोरोना वायरस से बचने के लिए, लेकिन एक बड़ा खुलासा नया सर्वे में हुआ है। जी हां, आपको बता दें कि इस समय पूरी दुनिया में वैज्ञानिकों से लेकर बड़े-बड़े शोधकर्ता तक जानलेवा बीमारी कोरोना वायरस पर रिसर्च कर रहे हैं। US Centre for Disease Control and Prevention ने कोरोना वायरस पर की गई एक स्टडी के बाद इस बात की पुष्टि कर दी है कि यह वायरस हवा के जरिए छः फीट तक की दूरी तक यात्रा तय कर सकता है, यानी कि छः फीट की दूरी पर भी अगर आप हैं तो भी आपको खतरा है कोरोना वायरस से। चलिए बात करते हैं अब हम सीधे मौसम की। तो जी हाँ, दिल्ली एनसीआर समेत कई राज्यों में बारिश की आशंका, 24 घंटे का अलर्ट हो चुका है जारी। दोस्तों, कोरोना संकट से जूझ रहे भारत के कई राज्यों में पिछले कई दिनों से मौसम में उलटफेर जारी है। कभी गर्मी तो कभी बरसात ने लोगों को परेशान कर रखा है। भारतीय मौसम विभाग ने अपने ताज़ा अपडेट में कहा है कि पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण देश के कई राज्यों में इंद्र देवता मेहरबान हैं। विभाग ने अपने ताज़ा अपडेट में कहा है कि अगले 24 घंटे के दौरान दिल्ली समेत देश के कई राज्यों में बारिश होने के आसार हैं, इसलिए उसने कुछ राज्यों में हल्की से भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। तो साफ है कि आने वाले दिनों में आप सभी को बारिश देखने को मिलेगी। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो अंबानी की रिलायंस रिटेल बनी दुनिया में दूसरी सबसे तेजी से बढ़ती खुदरा विक्रेता कंपनी। दोस्तों, अरबपति मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस रिटेल लिमिटेड को 2021 में दुनिया की दूसरी सबसे तेजी से बढ़ती खुदरा विक्रेता कंपनी का दर्जा प्राप्त हुआ है। दुनिया की खुदरा विक्रेता कंपनियों की डेलाइट की रिपोर्ट में यह कहा गया है। इसके मुताबिक रिलायंस रिटेल इस मामले में पिछले साल शीर्ष पर थी, लेकिन अब दूसरे नंबर पर खिसक चुकी। चलिए अब हम बात करते हैं सीधे एक और बड़ी खबर की। तो Sushant Singh Rajput केस में दोस्तों अभी एनसीबी को एक बड़ी कामयाबी मिली है। जी हां, आपको बता दें कि एनसीबी ने अभी हाल ही में एक शख्स को गिरफ्तार किया था, जिससे दोस्तों पूछताछ हुई है और कहा जा रहा है कि उस शख्स को Sushant Singh Rajput केस में कई सारी अहम जानकारियां पता है, जिससे आने वाले दिनों में वो बड़ा खुलासा करेगा और निश्चित तौर पर Sushant Singh Rajput केस में आप सभी देखेंगे कि बड़ी गिरफ्तारी होती हुई आपको नजर आएगी। चलिए अब हम बात करेंगे सीधे सोने चांदी के ताजा प्राइस के बारे में। तो जी हाँ, आपको बता दें कि आज का जो ताजा सोने का प्राइस है दोस्तों, 22 कैरेट सोने की बात करें तो ये पैंतालीस हजार सौ रुपये प्रति 10 ग्राम पर बिक रहा है। इसके साथ ही 24 कैरेट सोने की बात करें तो ये उनचास हजार दो सौ रुपये प्रति 10 ग्राम पर बिक रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें चांदी की ताज़ा प्राइस की, तो जी हाँ, आपको बता दें कि चांदी सत्तर हजार के प्लस पहुंच चुकी है प्रति किलोग्राम पर। तो साफ है कि दोनों ही धातुओं में बड़े ही तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। चलिए इसी के साथ हम बात करते हैं सीधे क्रिकेट की खबर की। तो जी हां, आपको बता दें कि आईपीएल 2021 को लेकर सबसे बड़ी खबर है दोस्तों, भारत में ही होगा आईपीएल के बाकी बचे मैचों का आयोजन, बीसीसीआई ने दिए हैं संकेत। जी हां, क्रिकेट फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है। दरअसल इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें एडिशनल को लेकर के बड़ा अपडेट सामने आया है। जानकारी मिली है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड देश में ही आईपीएल 2021 के बाकी बचे मैचों का आयोजन कराने का विचार कर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक 2021 टी ट्वेंटी विश्व कप से पहले सितंबर में आईपीएल 2021 के बाकी बचे मैच खेले जाएंगे। दरअसल टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए सभी टीमों को भारत आना है और उसी से ठीक पहले भारत के जो बीसीसीआई है वो चाहती है कि आईपीएल का आयोजन किया जाए और उसी टाइम पर आईपीएल को निपटा दिया जाए। चलिए अब हम चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ। तो सऊदी अरब ने कहा है कि भारत और पाकिस्तान वार्ता से सुलझा लें जम्मू कश्मीर का मुद्दा। दोस्तों, सऊदी अरब ने भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर समेत लंबित मुद्दों को सुलझाने के लिए वार्ता के महत्व पर जोर दिया है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय ने प्रधानमंत्री इमरान खान और सऊदी अरब के युवराज मोहम्मद बिन सलमान के बीच हुई उच्च स्तरीय वार्ता के बाद शनिवार रात को एक संयुक्त बयान जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान और इंडिया को मिल और कश्मीर के मुद्दे को आराम से बैठकर सुलझा लेना चाहिए। चलिए बात करते हैं हम एक और बड़ी खबर की। तो हुंडई का बड़ा धमाका, कारों पर दे रही है एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक का डिस्काउंट। दोस्तों, अगर आप भी कार खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो, ये खबर आपके लिए बहुत काम की है। आपको बता दें कि मई 2021 में हुंडई अपने चुनिंदा मॉडलों पर आकर्षक डिस्काउंट दे रही है। तो इस ऑफर का आप सभी को फायदा उठाना चाहिए, क्योंकि आप सभी को कार खरीदने पर लगभग डेढ़ लाख रुपए तक का डिस्काउंट मिल सकता है। तो आप सभी इसका फायदा उठा सकते हैं। चलिए इसी के साथ हम बात करते हैं सीधे एक और बड़ी खबर की। तो बता दें कि दिल्ली में अब 17 मई तक लॉकडाउन, कल से नहीं चलेंगी मेट्रो, शादियों को लेकर भी हुआ है बड़ा ऐलान। दोस्तों, आपको बता दें कि जो अरविंद केजरीवाल हैं उन्होंने अभी हाल ही में कई महत्वपूर्ण बातें कोरोना वायरस को लेकर के कह दी है। उनका कहना है कि कोरोना वायरस एक बार फिर से दिल्ली में बढ़ रहा है और इसी वजह से लॉकडाउन को एक हफ्ते और आगे बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि शादियों में भी पूरी तरह से रोक रहेगी और अगर कोई शादी कर भी रहा है तो वहां पर ज़्यादा भीड़ नहीं होनी चाहिए। इसके साथ साथ मेट्रो ट्रेन को भी पूरी तरह से बंद करने का फैसला लिया गया है। तो साफ है कि दिल्ली के लोगों को थोड़ी और परेशानी हो सकती है। तो ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।